नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NITIN GHULE और सामने आप देख रहे हैं tata nexon का क्रिएटिव प्लस वेरिएंट। अब यार वाइट डुअल टोन के साथ में कलर का जो कॉम्बिनेशन आ रहा है, बहुत ही तगड़े लुक्स यहाँ पे अपने को मिल जाते हैं और अल्टीमेट कॉम्बिनेशन दिख रहा है भाई कलर में वाइट डीटी के साथ में। तो सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में बात करने वाले हैं इस वेरिएंट के बारे में, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है, तो एंड तक बने रहिए। और चैनल पर जो फर्स्ट टाइम आए हैं फटाफट से सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। स्टार्ट करेंगे इसके वॉक अराउंड से, उसके बाद मैं इसकी ऑन रोड प्राइसिंग भी आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल की अपन बात कर लेते हैं। तो लुक्स तो यार इस कलर के साथ बहुत ही अल्टीमेट अपने को मिल जाते हैं। अब ओवरऑल विड्थ की अगर बात करें तो 1809 mm की यहाँ पे विड्थ अपने को मिल जाती है। अब सेंटर में अपने को न्यू tata का लोगो मिल जाता है, पियानो ब्लैक फिनिश में यहाँ पे ग्रिल मिल जाती है अपने को, और नीचे साइड आप देख रहे होंगे अपने को स्किड प्लेट भी यहाँ मिल जाती है। फ्रंट एंड रियर दोनों साइड अपने को स्किड प्लेट मिलने वाली है। अब इस साइड अपन आते हैं तो यहाँ पे सिक्वेंशियल स्टाइल में अपने को टर्न सिग्नल्स मिल जाते हैं और डीआरएस दोनों यहाँ पे इंटीग्रेट किया हुआ है। अब हेडलैम्प्स के अगर सेटअप की बात करें तो यहाँ पे प्रोजेक्टर यूनिट अपने को मिल जाती है, एलईडी है और थ्रो जो है ना इसका बड़ा ज़बरदस्त अपने को मिल जाता है। फॉग लैम्प्स अपने को फियरलेस वेरिएंट से मिलते हैं, ये डैम अपने को मिल जाता है और फ्रंट पे क्रिएटिव प्लस वेरिएंट है तो फ्रंट कैमरा और दो पार्किंग सेंसर भी मिल जाते हैं। अब फ्रंट प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ पे मिल जाते हैं। तो लुक्स तो यार चारों ही साइड से tata nexon के बहुत ही तगड़े अपने को मिल जाते हैं। अब आपको इसके लुक्स कैसे लगते हैं कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। अब साइड प्रोफाइल में अपन जैसे आते हैं तो देख रहे हैं क्रीजेज वगैरह भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, साथ में जो क्लैडिंग है under the body travel करती है। अब ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 208 mm का यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस अपने को मिल जाता है। और व्हील्स के अगर सेक्शन की बात करें तो वो अपने को मिल जाते हैं 215 60 R 16 16 इंच के यहाँ पे अपने को डायमंड कट एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, ये एरो इंसर्ट के साथ में। और फ्रंट में अपने को डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर में मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक। तो ये इसके ब्रेकिंग का सेटअप है। अब ORVM की अगर बात करें तो यहाँ पे पियानो ब्लैक का ट्रीटमेंट मिल जाता है और कैमरा भी यहाँ मिल जाता है, मतलब चारों ही साइड अपने को कैमरा मिल जाता है। 360 degree camera creative plus variant से ही अपने को मिल जाता है। ए पिलर और बी पिलर ब्लैकड आउट किया हुआ है। अब यार गला थोड़ा सा बैठा हुआ है तो ये थोड़ा सा कंसिडर करना है, बाकी सारी चीज़ें अपन डिटेल में देखने वाले हैं। अब रूफ की अगर बात करें तो यार पूरा ग्लॉसी फिनिश में यहाँ पे व्हाइट कलर मिल जाता है और काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है देखने में। अब देखिए यहाँ पे साइड प्रोफाइल में अपन जैसे आते हैं तो डोर हैंडल्स भी अपने को बॉडी कलर मिल जाते हैं। अब साइड प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ पे मिल जाते हैं। ऊपर अपने को रूफ रेल्स भी मिल जाते हैं। अब डायमेंशंस की अगर बात करें तो अंडर 4 मीटर है अपनी nexon. ओवरऑल लेंथ की बात करें तो उनचालीस सौ पंचानवे एम एम की लेंथ मिल जाती है। विड्थ मैंने आपको बता दिया। व्हील बेस की बात करें तो चौबीस सौ अंठानवे एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया स्पेस अपने को अंदर भी मिलता है और वो भी जाके अपन चेक करने वाले। साइड प्रोफाइल में सारी चीज़ें कंप्लीट होती है। अब यहाँ पे अपने को फ्यूल फिलर कैप मिल जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 44 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। अब माइलेज की बात करें तो 17 टू 18 के एमपीएल का माइलेज कंपनी क्लेम करती है, उससे ज़्यादा का भी माइलेज इसके ओनर्स इससे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे अब रियर प्रोफाइल के साइड में अपन चलते हैं तो ऊपर अपने को शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। इंटीग्रेटेड या स्पॉइलर में अपने को हिडन वाइपर भी मिल जाता है, जिसका डिज़ाइन भाई काफ़ी प्रीमियम अपने को मिल जाता है। कनेक्टेड टेल लैम्प्स का यहाँ पे डिज़ाइन मिल जाता है। अब टेल लैम्प्स के सेटअप की बात करें तो यहाँ पे पूरा एलईडी अपने को मिल जाता है। टर्न सिग्नल्स भी सिक्वेंशियल अपने को मिल जाते हैं। अब सेंटर में अपने को न्यू tata का लोगो मिल जाता है। पीछे अपने को रिवर्स पार्किंग कैमरा भी मिल रहा है। nexon की बोल्ड बैजिंग अपने को मिल जाती है। पीछे अपने को दो रिवर्स पार्किंग सेंसर, दो यहाँ पे रिफ्लेक्टर और यहाँ पे मिल जाता है अपने को रिवर्स पार्किंग लैम्प। पीछे अपने को स्किड प्लेट भी मिल जाती है। अब रियर प्रोफाइल से अगर लुक्स की बात करें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। हाई माउंट स्टॉप लैम्प अपन भूल रहे थे तो वो यहाँ पे मिल जाता है। अब बूट स्पेस ओपन करके देख लेते हैं। उससे पहले जो रियर के लुक है देखिए ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। बूट स्पेस ओपन करना है तो यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। तो देखिए यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर, दो लाइट मिल जाती है, पार्सल ट्रे भी यहाँ पे मिल रहा है। और इस साइड अगर देखें तो अपने को 12 वोल्ट का पावर सॉकेट और बूट स्पेस की बात करें तो यहाँ पे तीन सौ बयासी लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे दो हुक दिख रहे हैं और यहाँ पे दो मिल जाते हैं। और नीचे साइड अपन देखें तो यहाँ पे अपने को बूट लाइट भी मिल जाती है। काफ़ी बढ़िया स्पेस यहाँ मिल रहा है। और अंदर अपन देखते हैं तो यहाँ पे 16 इंच का नॉर्मल स्टील रिम मिल जाता है। तो चलिए ऊपर साइड अपने को क्लैडिंग मिल जाती है और यहाँ से देखिए वाइपर ऐसा कुछ दिखता है। तो चलिए यहाँ से इसको कर देते हैं बंद। तो ये हो गया रियर प्रोफाइल में सारी चीज़ें कंप्लीट होती है। अब चलते हैं इंटीरियर में और चल देखते हैं वहाँ पे क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो सबसे पहले चाबी की अपन बात कर लेते हैं। दोनों के दोनों अपने को रिमोट की मिल जाती है। फंक्शंस की बात करें तो lock unlock, follow me headlamp और बूट अनलॉक करने का ऑप्शन मिल जाता है। पीछे tata का लोगो। अब लॉक करने में O R V M fold भी हो रहे हैं और अनलॉक करने में O R V M unfold भी हो जाते हैं। तो यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल। डोर पैनल की अगर बात करें तो यहाँ पे भी डुअल टोन मिल रहा है और देख रहे हैं कलर का टच यहाँ पे भी अपने को मिल जाता है और ये पूरा सॉफ्ट टच है। चारों पावर विंडो के बटन मिल जाते हैं, नीचे बॉटल होल्डर और अम्ब्रेला होल्डर भी मिल जाता है। यहाँ पे अपने को ओ आर वी एम को एडजस्ट करने के लिए बटन मिल जाता है। नीचे स्पीकर का ग्रिल अपने को दिया हुआ है। स्पीकर्स की बात करें तो चारों ही डोर में चार स्पीकर्स अपने को मिल जाते हैं। अब सीट्स की बात करें तो हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन भी मिल जाता है और यहाँ पे फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलती है, बट ये जो है ऊपर से सीट कवर्स इंस्टॉल है। ऊपर अपने को एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं। तो अब चलते हैं अंदर और देखते हैं अंदर क्या क्या फीचर्स मिले। ये अपन आ गए अभी इंटीरियर में, तो एक बार जो डैशबोर्ड के लुक्स है वो देखिए। तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को यहाँ पे मिल जाते हैं। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कार को, क्योंकि जो भाई रिफाइनमेंट लेवल है पहले से बहुत ज़बरदस्त हो गया, बहुत ही तगड़ा रिफाइन कर दिया अब पेट्रोल इंजन को। हाँ मैंने बताया नहीं, ये पेट्रोल इंजन के साथ में 1.2 लीटर के। तो यहाँ पे स्टार्ट स्टॉप का बटन अपने को मिल जाता है। तो देखिए ऐसा कुछ वेलकम करता है यहाँ पे अपना इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, पूरा का पूरा डिजिटल यहाँ मिल रहा है और इल्यूमिनेटेड लोगो भी अपना यहाँ पे आ गया है। अब स्टार्ट करेंगे स्टीयरिंग व्हील से। उससे पहले जो नए भाई लोग जुड़े, भाई तूफान चालू हो गया है, इसको कम कर देते हैं। तो उससे पहले भाई जो नए भाई लोग जुड़े ना, सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दो, बिल्कुल फ्री है आपके लिए, तो दबा दो सब्सक्राइब बटन। तो यहाँ पे डी कट शेप में स्टीयरिंग व्हील अपने को मिल जाता है, सेंटर में इल्यूमिनेटेड लोगो मिल जाता है। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स में अपने को लेफ्ट साइड में इंफोटेनमेंट सिस्टम और टेलीफोनिक के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और राइट साइड में अपने को क्लस्टर और क्रूज कंट्रोल मिल जाता है। अब ये जो स्टीयरिंग व्हील है टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ में आता है। लेफ्ट साइड में वाइपर के कंट्रोल्स और राइट साइड में हेडलैम्प के कंट्रोल मिल जाते हैं। और ये दोनों फीचर आप देख सकते हैं, ये भी ऑटोमेटिक है और यहाँ पे भी ऑटोमेटिक मिल जाता है। अब क्लस्टर की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे अपने को लेफ्ट साइड में टैकोमीटर, सेंटर में एमआईडी और राइट साइड में फ्यूल गेज और ऊपर टेम्परेचर गेज मिल जाता है। अब यहाँ पे देखिए क्या क्या मिलता है अपने को। यहाँ पे क्लॉक है, नीचे ओडोमीटर, सिटी मोड दिखा रहा है, यहाँ पे अपने को स्पीड दिखाएगा, ये देख रहे हैं आप, ये डिजिटली अपने को दिखाएगा कितनी स्पीड है। और सेंटर में अपन देखें तो बहुत सारे फीचर्स अपने को मिल जाते हैं। ट्रिप इन्फो तो वो अपन देख लेते हैं। तो ये देखिए ट्रिप में भाई 19.0 उन्नीस के एम पी एल का माइलेज परफॉर्म किया nexon में, तो भाई काफ़ी तगड़ा माइलेज भी अपने को यहाँ पे मिल जाता है। तो चलिए ट्रिप ए, ट्रिप बी, यहाँ पे इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी। अब बाहर अपन आते हैं तो drive assist, vehicle info, vehicle info में अपने को टी पी एम एस भी मिल जाता है। तो भाई फीचर्स काफ़ी बढ़िया अपने को क्रिएटिव प्लस वेरिएंट में मिल जाते हैं। तो चलिए अब सेंटर कंसोल की बात करें, डैशबोर्ड की बात करें तो यहाँ पे 10.24 इंच का टच स्क्रीन मिल जाता है, हरमन पावर्ड है और क्वालिटी जो है ना वो भी काफ़ी बढ़िया अपने को मिल जाती है। यहाँ पे टच रिस्पॉन्स की बात करें तो भाई काफ़ी बढ़िया रिस्पॉन्स अपने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले वायरलेस कनेक्ट हो जाता है। नीचे अपने को एसी वेंट मिल जाते हैं, डुअल टोन में यहाँ पे डैशबोर्ड अपने को मिल जाता है। नीचे साइड अपन आते हैं तो यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल और यहाँ पे अपने को 360 डिग्री कैमरे का बटन भी मिल जाता है। तो ये देखिए ऐसे कुछ क्वालिटी अपने को यहाँ पे मिल जाती है। ये टू डी व्यू है और थ्री डी में अपन जैसे ही जाते हैं तो देखिए ऐसी कुछ क्वालिटी अपने को यहाँ पे मिल जाती है, काफ़ी क्लियर व्यू अपने को मिल जाता है। भाई इस सेगमेंट में क्या, ऊपर वाले सेगमेंट में भी ऐसी क्वालिटी कैमरे की आपको नहीं मिलने वाली। तो चलिए ये हो गया। यहाँ पे अपने को देखिए क्या मिल जाता है, 12 वोल्ट का पावर सॉकेट, यूएसबी कनेक्टिविटी और एक टाइप सी का चार्जिंग सॉकेट भी मिल जाता है। 6 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स अपने को यहाँ पे मिल जाता है। उसके पीछे अपने को यहाँ पे मोड्स का बटन मिल जाता है, सिटी, इको और स्पोर्ट्स, ये तीन मोड्स मिल जाते हैं। यहाँ पे थोड़ा स्पेस मिल जाता है, हैंड ब्रेक मिल जाता है और इस साइड अगर देखें तो अपने को ग्लव बॉक्स मिल जाता है, काफ़ी बढ़िया स्पेस यहाँ मिल रहा है, ऑर्गेनाइजर भी यहाँ पे मिल जाता है। अब ऊपर साइड अगर देखें तो यहाँ पे टिकट होल्डर, सेंटर में I R V M मिल जाता है जो ऑटो डिमिंग फंक्शन के साथ में अपने को मिल जाता है, कैबिन लाइट और इस साइड अगर देखें तो अपने को वैनिटी मिरर भी मिल जाता है। तो काफ़ी बढ़िया फीचर्स अपने को यहाँ पे मिल रहे हैं। अब सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो 6 एयरबैग का सेटअप मिल जाता है, A B S, E B D, traction control, hill start assist जैसे तमाम सेफ्टी फीचर भी अपने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। अब सीट के कंफर्ट की बात करें तो यार काफ़ी बढ़िया यहाँ पे अपने को अंडर थाई सपोर्ट मिल जाता है और कुशन भी बहुत बढ़िया मिल जाता है tata nexon की सीट्स में। तो अब चलते हैं रियर सीट में और बाकी बातें अपन वहाँ पे करेंगे। तो सीट को अपन कर लेते हैं पहले एडजस्ट, तो ये हो गया। अब रियर डोर पैनल की बात करें तो यहाँ पे भी डुअल टोन में अपने को मिल रहा है और ये देखिए पूरा सॉफ्ट टच मिल जाता है यहाँ पे। पावर विंडो का बटन, नीचे बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल अपने को मिल जाता है। अब रियर सीट्स की बात करें तो यहाँ पे स्पेस काफ़ी बढ़िया मिल जाता है, बैठ के अपन वो भी चेक करते हैं, एडजस्टेबल अपने को हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं। तो अब चलते हैं अपन अंदर।
तो ये अपन आ गए हैं अभी रियर सीट में। मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है, सीट अपने हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है। तो लेग रूम देखिए काफ़ी बढ़िया मुझे लेग रूम यहाँ पे मिल जाता है। अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो वो भी काफ़ी बढ़िया मिल रहा है, मतलब स्पेस और कंफर्ट तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे अपने को मिलने वाला है। बाकी तीन पैसेंजर यहाँ इजीली बैठ जाएंगे, कोई इशू नहीं है। रियर एसी वेंट भी यहाँ पे अपने को मिल जाते हैं और एक इस साइड हुक दिख रहा है और एक इस साइड, और यहाँ पे भी मतलब तीन तीन हुक यहाँ पे अपने को मिलने वाले हैं। तो काफ़ी बढ़िया कंफर्ट अपने को रियर सीट में मिल जाता है। अब चलते हैं इसके इंजन बे की तरफ और बाकी बातें अपन वहाँ पे करेंगे। तो अब चलते हैं अपन इंजन बे की तरफ और बाकी बातें अपन वहाँ पे। तो ये है tata nexon का 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन। पावर की बात करें तो यहाँ पे लगभग 118 bhp का पावर मिल जाता है, साथ में 170 Nm का टॉर्क। तो पावर, परफॉर्मेंस और माइलेज का बहुत तगड़ा कॉम्बिनेशन यहाँ मिलने वाला है। ABS EBD की यहाँ पे अपने को यूनिट मिल जाती है, ऊपर अपने को एक्स्ट्रा इंसुलेशन मिल जाता है NVH लेवल कंट्रोल करने। तो ये था अपने पास tata nexon का क्रिएटिव प्लस वेरिएंट। फीचर्स आपने देखे काफ़ी बढ़िया अपने को मिल जाता है और बाकी जो स्पेस और कंफर्ट मिलता है nexon में भाई वो भी एकदम अल्टीमेट है और साथ में बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी तगड़ी अपने को मिल जाती है। तो अल्टीमेट कॉम्बिनेशन है भाई अपनी tata nexon. तो अब बात कर लेते हैं मेन मुद्दे की, जो कि है इसकी प्राइसिंग। एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये ग्यारह लाख नब्बे हज़ार में आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो लगभग तेरह लाख तिरानवे हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है और इस वक्त अपन है Sunil automotives Tata showroom Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसी लगी है कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।